फ्रेंड्स आप साइड में देख रहे हैं आज हमारे पास वासिंग मसीन की एक कंप्लेंड आई है जिसमें दिक्कत ये आ रही है कि इसकी जो फैन वेल्ट है वो लूज है जैसे हम इसके वास्टब में कपड़े डालते हैं तो इसके वेल्ट क्या फिरी हो जाती है तो हमने का आप अपनी वेल्ट को टाइट कर सकते हैं उसी वेल्ट को तो करना कुछ भी नहीं है छोटा सा वीडियो है पूरा देखें ध्यान से देखें काफी अच्छी नॉलिज मिलेगी दोस्तों मेरा नाम है समय और आप देखे हैं हमारा यूटूब चैनल टेक्निकल समय चैनल पर अगर आप पहली बारा चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो को लाइक से जरू करें और साथ साथ में और पर भी क्लिक करें ताकि आने वाली हर वीडियो तुरंत आप तक पहुंच पार आपसे कोई भी यूजफुल जानकारी मिसना हो तो दोस्तों आईए सिरू करते हैं वीडियो कि इस वासिंग मशीन में प्रोब्लम यह आ रही कि जैसे ही हम इसमें कपड़े डालते हैं तो इसका गेरबॉक्स फिरी हो जाता है यह इनकि इसकी जो बेल्ट है लूज है और हमने कैफी ट्राइ किया उस बेल्ट का लेकिन हमें इससे छोटी और टाइट बेल्ट इसमें नहीं मिली और अब हम क्या करेंगे इसमें इसका एक तरीका यह भी है कि वैल्ट किया अलग-अलग साइज में हो सकता है आपको मिल जाए लेकिन हमने ट्राइक हमें नहीं मिली तो हमने इसका एक दूसरा उपाई क्या है यहाँ पर हमको एक पुली खरी दी हमने और इससे ठोड़ है अवर साइज किया म अलब मॉडल इसी तरीका का है छैकिन हलका इसी बड़ी है कि और देख सकते हैं यहां पर तो हमने पुराणी को खोल लिया है और नई पुल्य को हम लगाए इसमें क्या है कि हलके सी पुली बड़ी है और जो इसकी पहली बाली मोटर थी वो मिस हो गई, यानि कि खो गई, तो दूसरी मोटर हमने किसी वासिमसीन के रखी हुई थी, वो लगई, उसके अंदर ही पॉली आई हुई थी, जो हमने इस में, मतलब पुरानी पुली थी, जो इसके मोटर के साथ थी थी, तो इसमें हमने यह सेम बेल्ट लगाया तो यह बेल्ट नहीं लगा और दूसरा बेल्ट भी हमने ट्राई किया इसका लगाने का लेकिन हमें नहीं मिला इस साइज का उलब और यह बुल्ट लगाने के बाद फिर हम इस पर बेल्ट चड़ाएंगे और फिर देखेंगे कितनी लूज रहती है प्रेंट जादा बेल्ट लूज होती है तो क्या होता है कि उसके अंदर मतलब जब हम ज़्यादा कपड़े रालते हैं और मसीन पर लोड़ाता है तो चड़ाएंगे कितना लूज है तो यहां पर आप देखेंगे 22 नंबर वेल्ट था हमारे पास और आप यहां देख सकते हैं यह वेल्ट हमने चड़ाद दिया और आप यहां देख सकते हैं पहले से काफी टाइट है और हमारी मसीन बिल्कुल ओकर चलेगी इस तरीके से भी ह हम अपनी बेल्ट को टाइट कर सकते हैं 120 रुपे की ये पोली हमें मिली है अगर अगर हम बैल्ट भी खरीदेंगे तो लग बख 70-70 रुपे की हम उको बैल्ट मिलती है तो पुली खरीदी है हमने पुली से क्या आई कि फिक्स आई है इस पर और अगली बार जब हम इस पर बैल्ट बदलेंगे तो कोई परेशानी हमको इसमें नहीं आईगी दोस्तों यह mismatch इसलिए हुई थी क्योंकि इसकी पुरानी मोटर थी वो खो गई थी किसी और इसके पास जब हमने इसमें दूसरी मोटर लगाई तो सेम पुली थी उसके अंदर जो उसके साथ ही आई थी मोटर के तो उसको जब हम लगा रहे थे तो उसमें वो वेल्ट लूज की और वैसे सेम कंपनी की दे लेकिन इसमें इसकी बैल्ट का दिक्कत आ रही थी तो हमने इसमें दूसरी जो बैल उमान पुली थी उसको लगाया और उसके बाद यह बिल्कुल ओके हो गई तो इस तरीके से आप भी अपनी वास की मोटर की बैल्ट की प्रोब्लम है तो मैं आप लिए लाता रहूंगा और मिलेंगे आपसे नई वीडियो में नई टोपिक के साथ तब तक के लिए बाई बाई टेक किया